हेलो दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं JUIDCO द्वारा जो है वो D G M पोस्ट पे रिक्रूटमेंट नोटिस निकाला गया है, ठीक है, उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आप JHARKHAND LIVE में अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए, ठीक है, ताकि आगे का जो भी नोटिफिकेशन होगा आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक है। चलिए इस वीडियो में हम देखते हैं कि क्या-क्या इस, अ, नोटिफिकेशन में मांगा गया है, क्या रिक्वायरमेंट है, सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पर ये JUIDCO द्वारा जो है वो, अ, रिक्रूटमेंट नोटिस निकाला गया है, 7 तारीख को निकला हुआ है, 7 फरवरी को निकला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि किस किस पोस्ट के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट है JUIDCO के अंदर, उसी के अंदर आ, ये निकाला गया है पोस्ट के लिए, रिक्रूटमेंट के लिए। तो नेम ऑफ पोस्ट यहाँ पर आप देख लीजिए, तो यहाँ पर D Y general manager finance E A P है यहाँ पर, ठीक है। मंथली इमोलमेंट जो है वो कॉन्ट्रेक्चुअल अपॉइंटमेंट जो है वो 60,000 से लेकर 90,000 रुपये तक आपको यहाँ पर मंथली इमोलमेंट मिल जाएगा, ठीक है, मतलब सैलरी मिल जाएगी आपको इतना से इतना के बीच में, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो दोस्तों यहाँ पर एक ही है। और क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है, ठीक है, क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो the requirement shall be made either by deputation, re employment और कॉन्ट्रेक्चुअल रिक्रूटमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर deputation re employment from the state government not below the rank assistant commissioner commercial taxes और equivalent post in central government PSU, ठीक है। तो जो, आ, कोई कमिश्नर रह चुके हैं स्टेट गवर्नमेंट के, ठीक है, उनसे बिलो नहीं होना चाहिए। कमर्शियल टैक्सेस के अगर कोई रह चुके हैं या फिर गवर्नमेंट किसी पीएसयू में रह चुके हैं तो वो इसमें आवेदन दे सकते हैं D G M पोस्ट के लिए, ठीक है। और फिर और क्या मांगा गया है, contractual recruitment in case of contractual C A I C W A final pass और master degree in finance business administration in finance या economics from an accredited university, ठीक है। आप या तो फिर, अ, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे किसी भी आई सी ए आई सी यू डी में आप फाइनल पास है और मास्टर, मास्टर डिग्री भी रखते हैं फाइनेंस या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, तो भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 10 ईयर्स पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चाहिए इसमें कम से कम, ठीक है, किसी भी, अ, प्रोजेक्ट में, फाइनल फिजिबिलिटी एनालिसिस में, economics of project in infrastructure projects में, बीइंग अंडरटेकन बाय सेंट्रल या state government, public sector undertaking, ठीक है। तो 10 साल का आपका एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए होगा। Previous relevant experience of working on projects financed by multilateral agencies will be preferred, ठीक है। अगर प्रीवियस किसी प्रोजेक्ट्स में फाइनेंशियल मल्टीलैटरल एजेंसी में अगर आप इन्वॉल्व काम किए हुए हैं तो आपको प्रीफरेंस यहाँ दिया जाएगा, ठीक है। ये 18 मंथ्स के लिए कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे आपको यहाँ पर, अ, रिक्रूटमेंट किया जाएगा, ठीक है, मीन्स 1.5 साल के लिए आपको यहाँ पर। लास्ट डेट जो यहाँ पर दिया गया है वो 1 मार्च तो शाम के 5 बजे तक यहाँ पर आप जमा कर सकते हैं, अ, फॉर्म को, ठीक है।
The for the post of D Y D general manager और contractual recruitment should not exceed fifty years, ठीक है। पचास साल से आपका ज़्यादा उम्र नहीं होना चाहिए इसमें, ठीक है। और पचास साल से आपका ज़्यादा नहीं होना चाहिए। For employment should not exceed sixty three years on last date fixed for. तो यहाँ पर देख लेते हैं, preference will be given to candidates with higher qualification and relevant experience. अगर उनके पास डिजायर्ड क्वालिफिकेशन है, हायर क्वालिफिकेशन जिनके पास है, उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर candidates are required to write the name of post applied on the top of envelope. Envelope में अगर उसमें क्या करना है आपको, टॉप में जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर मेंशन करना होगा जब आप सेंड करेंगे तब। आपको OFFICIAL WEBSITE JUIDCO Jharkhand dot G O V dot in पर आपको क्या करना है, वहाँ पर जाकर फॉर्म डाउनलोड कर लेना है, नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है, फिल कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद आपको यहाँ पर सेंड कर देना है, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है तो duly filled application form is prescribed form along the self attested copy of the proof of age, qualification and experience should be registered post, post speed post courier by the person to the, किसमें कहाँ पर सेंड करना है आपको, project director administration Jharkhand urban infrastructure development company JUDCO limited, third floor Pragati Sadan, R R D A building, Kachahari Chowk, Ranchi, Jharkhand eight three four zero zero one पर आपको यहाँ पर क्या करना है, इनवेलप पर पोस्ट ऑफिस से सेंड कर देना है, ठीक है। इनकम्प्लीट फॉर्म क्या हो जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको सारा चीज़ जो है वो एज प्रूफ का सर्टिफिकेट, जो भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, सबको आपको यहाँ पर अटैच करना है उसमें अलॉन्ग विथ सबको एनवेलप में बंद करके सेंड करना है। The list of shortlisted candidate interview will be uploaded on the website पे आपको क्या किया जाएगा, इस वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा, जो भी अपडेट्स होगा वहाँ पर से निकल कर आएगा, सेल्फ शॉर्ट लिस्ट जो होंगे, ठीक है। तो ये कंपनी जो है वो आ, सारी जो राइट रिजर्व है उन्हीं के पास है, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे फॉर्म दिया गया है, देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए जो भी है आपको भर लेना है, फोटो पेस्ट कर लेना है, जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, ठीक है, वो डाल लेना है यहाँ पर। अगर वर्किंग एक्सपीरियंस है तो वो भी डाल लेना है, ठीक है, वर्किंग एक्सपीरियंस है डाल लेना है, ठीक है, और इसमें फिर सेंड कर देना है। तो उम्मीद है कि आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर भी करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ मिल सके। तो अभी तक के लिए इतना ही सिर्फ, फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में।
For more updates, don't forget, click the subscribe button and hit the bell icon.